Hello friends, welcome back to my channel तो आज की वीडियो में मैं जो स्मार्टफोन को अन्बॉस करके दिखाने वाला वो है वीवो का Y17 तो ये आप देख सकती है वीवो का Y17 और ये एक बड़ी बैटरी वाला स्मार्टफोन है तो अगर आपको ये पर्चेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में आप डिटेल चेक कर सकते हैं साथ ही साथ हम बात करेंगे एक स्मार्टफोन के डिटेल फीचर्स के रिगारिंग और देखेंगे वीवो ने क्या क्या फीचर्स इसमें एड कर दिया है क्या कुछ नए फीचर्स इसमें आ गए है तो इस वीडियो को मिस्स मत करिएगा इस वीडियो को आखी तक जरूर दिखेगा और अगर आप नहीं मेरे चैनल पर तो कर लिजेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब और उसके बगल में जो घंटा बना हुआ उसे दबाना मत भूलेगा जिससे मेरे कोई भी लेटिस वीडियो आगी तो आपको वाल का घंटा टंस से बच जाएगा तो आए श्टार्ट करते हैं वीडियो से तो आई इसको फटाफ़ट से कर लेते हैं उन्बॉक्स और देख लेते हैं उपर की तरफ में क्या दिया हुआ उपर में दिया हुआ विवो की ब्रेंडिंग और यहाँ नीचे लिखा हुआ बड़े से फचर में Y17 और यहां लिख चार्जिंग तो यह बहुत ही बढ़िया चीज दी हुए कि इसमें आपको जो है फास्ट चार्जिंग मिल जाता है साथ में इधर कुछ बार्कोर्ट्स होगार यह माई नमर वगर दिये हुए इधर आपको कुछ MRP वगर दी हुए है तो बिना लेट किये हुए इसको फटाफ अधर परदिश देखे लेते हैं किसमें इधर आपको मिल जाएगा साथ में इसमें के बमें चार्ज करने के लिए वह आपको यह देख सकते हैं आपको USB केबल मिलता है जो कि एक ओके-ओके चीज है कि आपको इसमें Micro USB केबल मिलता है साथ में आपको 3.5 mm jack वाला headphone मिल जाता है तो यह एक बहुत ही बढ़िया चीज दिया हुआ है तो बाकी सब चीज को रखते है side में और mobile को कर लेते unwrap तो यह मैंने इसको निका लिया mobile को rapper से और यह आप लोग देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया लूप दिया हुआ है बहुत ही amazing look दिया हुआ डिस्प्ले का भी और साथ में यह आपका जो color है तो यह आपका जो है mineral blue color दिया हुआ इसमें आपका तो यह बहुत ही बढ़िया blue shade में dual tone shade इसमें आता है जो कि आपको एक इधर कुछ dark type का bottom में shade मिलता है उपर में आपको light shade मिलता है और पीछे की आपको मिल जाता है तीन camera का setup जो कि यह आपका 13 megapixel का F 2.2 aperture के साथ में आपको 8 megapixel का ultra wide मिल जाता है और साथ ही साथ आपको मिल जाता है 2 megapixel का depth sensor मिल जाता है तो यह बहुत ही बढ़िया triple rare camera का setup दिया हुआ है साथ में आपको मिल जाता है यह लिखा हुआ flash और साथ में लिखा हुआ AI triple camera और इधर आपको दिया फिंगरप्रिंट display नीचे आपको branding मिल जाती है Vivo की बहुती ही बढ़िया और इसका look बहुती ही बढ़िया दिया हुआ इधर side में आपको steel body बगर मिल जाती है यह बहुत ही बढ़िया दिया हुआ है इसका overlook की बात कर ले तो तब तक इसको फटाफर से कर लेते boot और बात कर लेते इसके overview features की तो इधर की तरफ में आपको on and on का button मिल जाता है साथ में आपको wall in का up and down का button मिल जाता है उपर की तरफ देख ले उपर blank है उपर कुछ भी नहीं है इस side देख ले तो इस side आपको sim tray मिल जाती है तो आईए इसको निकाल के देख लेते हैं किस type से sim tray दी हुई है तो इसको मैं फटा फट से निकार के देख लेता हूँ तो इसमें जो sim tray मिलती है वो आपको मिलती है एक separate sim tray जिसमें आप दो sim भी लगा सकते हैं और साथ में आप एक memory card भी लगा सकते हैं यह एक बहुत ही बढ़ी है चीज मेरे को लगी कि इसमें आप जो है sim भी लगा सकते हैं दो और एक memory card भी अलग से लगा सकते हैं और नीचे की तरफ देख लिए तो नीचे आपको मिल जाता है 3.5 mm jack का एक point मिल जाएगा साथ में आपको microphone मिल जाएगा और यह आपको micro is भी charging point है और इधर आपको इस speaker के green मिल जाएगे तो यह एक बहुत ही बढ़िया compact set दिया हुआ है और look की बात कर ले तो look भी बहुत ही amazing दिया हुआ है और साथ में इसको आप on कर लेते हैं इसको मैंने boot कर लिया है तो यह आप display देख सकते हैं डिस्पले का brightness का pixels बहुत ही बढ़िया तरीके से दिया हुआ है तो अब हम display की बात करें तो display आपको जो मिल जाता है 6.35 इंच का display मिल जाता है और यह जो display है यह आपका display LCD display दिया हुआ है ना कि एक Super AMOLED डिस्पले है तो यह भी एक ok ok features है इसके और साथ में जो screen का resolution मिल जाता है वो आपका 720 x 1544 pixels का यह आपका resolution मिल जाता है जो कि ok ok resolution जी दिया हुआ है और इसमें जो android मिल जाता है वो सब भी हम आपके settings में जाके check कर सकते हैं और इसमें जो इसमें battery मिल जाती जो कि एक बड़ी battery especially यह बोलता ही apps में आपको मिल जाती 5000 mAh की battery मिल जाती है जो कि एक compact set है हाला कि weight की बात करें तो एक balance set है बहुत ही ज़्यादा heavy भी नहीं है तो बहुत ही ज़्यादा light weight भी नहीं है तो आई इसको फटा फटा दिकर लेते हैं settings में चलते हैं और देख लेते हैं इसमें features क्या क्या मिल जाते हैं तो इधर हम आजाते है system updates वगर दिया हुआ है more settings वगर दिया हुआ RAM और storage देख ले तो RAM आपको इसमें दिखी हुई है कि 4GB RAM है और total space आपको 128GB की मिलती है जिसमें available जो आपको मिलेगी इसमें 13GB ही available मिलेगी और साथ में आपको more settings में चलके देखते हैं about phone के बारे में तो about phone में model number वगर दिया हुआ Android का version दिया हुआ है जो कि आपका ये Android 9 है तो ये आपका Android Pi इसमें आपको latest मिल जाता है processor आपका मिल जाता OctaCore का और साथ में आपका software version वगर दिया हुआ है kernel version दिया हुआ है तो ये सब चीज आपको दिया हुआ है और साथ में जो इसमें जो प्रोसेसर आपको मिल जाता है वो है MediaTek का Helio P35 जो की रन करता है आपका 12nm पे तो यह आपका एक बहुत ही बढ़ियां MediaTek का प्रोसेसर आपको मिल जाता है और साथ में बात करें इसमें Selfie Camera की जो की आप देख सकते हैं एक यह Water Drop Notch के टाइप से दिया हुआ है और इसमें आपका Selfie Camera दिया हुआ है जो की आपका 20 Megapixel का जिसके साथ आपको जो aperture मिलता है वो है F2.0 का aperture मिल जाता है और उपर की तरफ आपको यह Earpiece के Grills मिल जाते हैं तो यह बहुत ही Slim टाइप से दिया हुआ है और जो Edge to Edge Screen दिया हुई है जो की एक बहुत ही कम Bezels दिये हुए है हाला कि उपर में तो Bezels एकदम minimum है और नीचे में आपको नीचे थोड़े से Bezels आपको मिल जाएंगे तो फिर भी एक बहुत ही बढ़िया सेट है बहुत ही अच्छे तरीके से दिया हुआ है तो Camera जो आपका ये दिया हुआ है ये हम देख लें इसका Camera बहुत ही बढ़िया तरीके से दिया हुआ है तो ये आप देख लें ये एक आपका selfie camera दिया हुआ है ये Rare Camera से मैंने एक Pi Play click किये तो यह आप देख सकते हैं कैमरा का correction बहुत ही अच्छा दिया हुआ है और साथ में मैं आपको एक selfie camera दिखा देता हूँ तो selfie camera है यह आप चेक कर सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से selfie camera भी दिया हुआ है तो यह एक बहुत ही बढ़िया चीज है इसमें आपको और beauty mode बगर मिल जाते हैं यह आप देख सकते हैं यह आपको एक beauty mode मिल जाता है और इसमें panorama दिया हुआ है pro mode बगर इस सब अलग-अलग videos के लिए fun videos के लिए यह सब अलग-अलग आपको mode मिल जाते हैं और साथ में आप देख लें इसमें कुछ apps उगर के बारे में तो apps उगर जो इसमें मिल जाते हैं by default सब आते हैं phone पे वगर दिया हुआ है और इस तरह के के आपको apps मिल जाते हैं Google के सारे by default apps मिल जाते हैं तो यह था बस आज के लिए तो आज की वीडियो में बस इतना आई उमीद है आपको इवीडियो बहुत ही जात पसंद आई होगी और अगर आपको इवीडियो पसंद आई हो तो इसे like किये बिना मत जाईएगा और इसी थार की वीडियो हमेशा देखने के लिए कर लिजे मेरे चैनल को सब्सक्राइब और उसके वकल में जो घंटा बना हुआ है उसे दबाना मत भूलेगा जिससे मेरे कोई भी लेटिश वीडियो आएगी तो आपके मुवायल का घंटा टंस से बच जागा तो बस आज के लिए धन्यवाद